हेलो इस्टुडेंट के एसन केमेश्टी क्लासे में आपका स्वागत है बच्चो आज हम बहुती सरल टॉपिक लेके आए हैं जिसका नाम है बायल का नियम ज्यादा तर बच्चे इसको अच्छी तरीके से नहीं समझ पाते हैं इसलिए बायल के नियम को हम बहुत सरल तरीके से समझेंगे आईए देखते हैं देखिए आप आयल के नियम को आप कैसे समझेंगे बायल के नियमा अनुसार क्या है देखिएगा हम क्या करेंगे इस्थिर ताप पर ताप क्या कर देंगे इस्थिर कर देंगे इस थिर ताब पर ठीक किसी गैस का पराशन दाब उसके आयतन के वित क्रमान उपाती होता है फिर द्यान दीजेगा P है पराशन दाब V क्या है आयतन और यह साइन किसका है जो चीज वटे में होती है अगर इस तरह का साइन हो कि यह है वित क्रमान उपाती ठीक है डिफिनिशन देहां दीजेए यही रट लीजेए इस्थिर ताब पर किसी गैस का पराशन दाब उसके आयतन के क्या होता है वित क्रमान उपाती होता है फिर से डिफिनिशन देखिए इस्थिर ताब पर किसी गैस का पराशन दाव उसके आयतन के वित्व क्रमान उपाती होता है ठीक है यानि कहनी का मतलब है फिर से देखे पी वित्वान पाती एक बटा वी के देखे वित्वान पाती का चिन्द जब मैं भटाएंगे तो यहां बराबर लाएंगे और जब बराबर का चिन्द लाते हैं तो वहां में एक इस्थिरांग यानि नियतांक लाते हैं K नितांक लाए है, बटे में क्या है? V, तो यहाँ पर लिख देंगे, स्थाब क्या है? T क्या है? इस्थिर है, और K क्या है यहाँ पर? Nियतांक है, क्या है? Nियतांक है, अब इस व को P के पास ले गए, तो P वी वराबर के, तो यही डिफ्रीशन मनी इस्थिताब पर किसी गैस का पराशन दाब उसके आयतन के क्या होता है विद्दुक्रमानुपाती होता है तो यह रहा आपका बायल के नियम आएए बायल के नियम के हम लोग आंकीक प्रिश्ण भी देखते हैं तो पहला आंकीक प्रिश्ण आये अच्छी तरीके से हम लोग पढ़े लेते हैं देखिए एक गुबाड़े में कमरे के ताब मतलब कमरे का जो कमरे का टंपरेचर है उस कमरे के ताब पर हाइडोजन गैस गुबाड़े के अंदर हमने भर दी यदि दाब को हमने क्या किया जीरो दसमलो दो बार बार का मतलब है वाइमंडिली दाब से अधिक कर दिया जाता है तो वह फट जाता है यदि एक दसमलो दो बार दाब पर गैस का गैस दो दसमलो दो साथ लीटर आयतन गेरती है कहने का मतलब है हमने गुबाडे में 1.2 बार हमने जब उसमें हवा उतने प्रेशर से हवा इसमें इतने लीटर हमने भरी तो क्या हुआ गो आसानी से भर गई और जैसे ही हमने उसका प्रेशर एक 0 दसमलों दो बार किया तो वो क्या हुआ फट गया ठीक है तो ये बता रहा है कि कितने आयतन तक गुबाड़े को फुलाया जा सकता है मतलब उसकी छमता क्या है फुलाने की कि फट है ना तो इसके लिए क्या करोगे बेटा इसके लिए ये हो गया P1 P1 कितना हो गया एक दसमलों दो बार और P2 क्या हो गया P2 हो गया अब इतना बढ़ाया था तब फट गया था ना तो ये हो गया 0 दसमलों दो बार और V1 कितना दे रखा है आपको V1 दे रखा है आपको 2.27 लीटर V2 आपको ग्याद करना है question mark है तो क्या करेंगे सूत्र वही P1 V1 बराबर P2 V2 ठीक P1 कितना है 1.2 V1 कितना है 2.2 7 बराबर P2 कितना दे रखा है 0.2 और V2 आपको निकालना है इसको नीचे ले आईए इसके तो क्या होगा इसके नीचे जैसी पॉइंट 2 को नीचे लाएंगे तो 1.2 गुड़े 2.2 7 और ये आगया 0.2 और बराबर में क्या रहा खाली यहाँ V2 हमने छोड़ दिया अब ये पॉइंट से ये पॉइंट हटा दिया 2.1 कम 2.2 चंग इतना होता है 12 तो 6 गुड़े 2 दसमलो 2.7 ये हो गया V2 अब क्या करेंगे 6 सत्य 42 4 6 दुनी 12 12 चार कितने होते है 16 फिर एक हांसल गया 6 दुनी 12 12 एक 13 और 2 इस्थान बर क्या लगा है 10 लगा है हमने यहाँ 10 लगा दिया तो V2 आ गया V2 कितना आ गया V2 पराबर 13.6 दो लीटर हमने क्या कर दी इसमें हमने इतने आयतन की भर दिया ठीक है इतने आयतन तक गुबाड़े को फुलाया जा सकता है ठीक है अगला आंकी प्रस्मेंट देखते है देखी अगला सवाल है 700 mm दाप पर किसी गैस का आयतन 200 ml कर दिया गया ठीक है 200 ml है किस दाप पर इसका आयतन 400 ml हो जाएगा यदि ताप इस्थिरो सवाल क्या कह रहा है 700 mm दाप पर किसी गैस का आयतन 200 ml है किस दाप पर इसका आयतन 400 ml हो जाएगा यदि ताप इस्थिरो तो जहां mm दे रखता है वो दाब है जहां ml दे रखता है या लीटा दे रखा हो वहाँ पर वो आयतन है तो यह आपका जो 700 है यह P1 है और यह जो 200 है यह V1 है और जो यह 400 है यह क्या है V2 है आपको ग्याद क्या करना है P2 ग्याद करना है तो पहले P1 क्या दे रखता है 700 mm और V P1 क्या दिया है? 200 ml और V2 क्या दे रखा है? 400 ml आपको क्या ग्यार करना है? P2 question mark है फार्मूला वही उसी फार्मूला चलते हैं लोग P1 V1 बराबर P2 V2 P1 कितना दे रखा है? 700 V1 कितना दे रखा है? 200 P2 हमको निकान ला है और V2 कितना है? 400 इस 400 को इसके नीचे ले आएंगे तो 700 200 बटे 400 P2 ये 2 0 हमने उपर नीचे कार दियें 2 1 2 2 2 4 आप देखें कितना बचा है उपर? 700 बचा उपर कितना बचा? 700 ज़्यादा गंदा ना हो इसके लिए मैंने अलग से फिर लिख लिए 2 1 कम 2 2 3 6 1 ये 10 हो गया 2 5 10 और ये 0 P2 आ गया 350 M M ठीक है? इतना आंसर आपका आएगा ठीक है? चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं नेक्स्ट नुमेकल है कमरे के ताप पर 50 M L आकसीजन को पारे में उपर एकत्र किया गया है बैरो मीटर में पारे की उचाई कितनी है? 700 M M है तो समान दाप पर गैस का आयतन ग्याद कीजिए देखें M L में दे रखा है यानि ये V1 है और ये क्या है? 700 M M जब भी M M आ जाएगा तो उसकी क्या है? दाप है ये दाप क्या हो गया? P1 है ठीक है? तो P1 दे रखा है 700 M M V1 दे रखा है 50 M L ये M M होगा ठीक है? और ये V1 हो गया 50 M L अब P2 आपको पता नहीं है तो P2 होता है एक Y मंडली दाप बराबर 760 M HG के तो यहाँ पर कितना रख देंगे? 760 M M ठीक आपको V2 क्या करना है? ज्याद करना है फार्मूला क्या होता है? P1 V1 बराबर P2 V2 P1 कितना दे रखा है? 700 V1 कितना दे रखा है आपको? 50 P2 कितना दे रखा है आपको? P2 दे रखा है 760 कितना दे रखा है? 760 और V2 कितना आपको दे रखा है? V2 आपको निकालना है अब इस 760 को इसके नीचे लाओगे तो यह हो गया 700 यह हो गया 50, और यह हो गया 760, यह हो गया V2, ठीक, आप क्या करेंगे, इस 0 से इस 0 को काट देंगे, पचा क्या, पांच सते 35, और यह दो 0 बचे हैं, उतार लिया, और बटे में क्या होगा, 76, यह हो गया V2, आप क्या करेंगे, कुछ नहीं, 76, यानि 76 को 35 से भाग कर देंगे, भाग करेंगे तो देखिए, कित्ती बार चला जाएगा, यह लंचम चला जाएगा, 4 बार, 4 चंग, 24, हासिल गया, 2, 4 सकते, 8, 2, 30, ठीक, अब एक हासिल ले लिया, 10 में से 4 गया, 6 बचा, यहां कित्ता बचा, 4 बचा, अगली चंग क्या क्य है, 0, अब कित्ते बार जाएगा, यह चला जाएगा, 6 बार, ठीक है, 6, 6 चंग, 36, हासिल गया, 3, 6 सते, 42, 42, 43 कितना होता है, 42, 3, आपका होगा, 45, फिर क्या हुआ, एक हासिल लिया, 10 में से, 6 गया, बचा, 4, दसमन लगाया, 0, 0 बढ़ाया, अब कित्ती बार जाएगा, यहाँ पर, 0 बार उपर आपने लिख दिया, अब फिर दसमन लगा है, उपर, तो आपने क्या कि एक 0 बढ़ा लिया, लंचम कित्ती बार चला जाएगा, 5 बार, तो आंसर आ गया, V2 बराबर, 46, 0, 5 ml, ठीक है, यह आपका आंसर हो गया, चलिए, next,